हेलो एवरीवन, राधे राधे, स्वागत करती हूँ आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल पे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैं सबसे पहले क्विल्टेड पीस ली हूँ और इसको पहले ही मैं क्विल्ट करके रेडी कर ली हूँ। सबसे नीचे अस्तर के लिए चादर थी पुरानी, उसी का इस्तेमाल की और बीच में लगाने के लिए जो राइस बैग होती है, चावल गेहूँ की जो बोरी होती है, उसी का इस्तेमाल की हूँ। आप चाहें तो फॉर्म सीट या रबर सीट का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ऊपर मेन कपड़े के लिए थोड़ा सा थिक कपड़े का इस्तेमाल की हूँ और तीनों को आपस में मिला करके सीधी सीधी सिलाइयाँ लगा करके मैं क्विल्ट, आप चाहें तो इसमें चौकोर भी सिलाई लगा सकते हैं। और इसका मेजरमेंट मैं आपको बता देती हूँ। तो इस तरीके से है ये लंबाई में बत्तीस इंच और दूसरी साइड से चौड़ाई में जब हम मेजर करेंगे तो ये उन्नीस इंच है। क्विल्ट करने के बाद अगर आप क्विल्टिंग करने से पहले मेजरमेंट करेंगे तो चारों साइड से एक एक इंच कपड़े को बढ़ा करके लेना है, क्योंकि जब हम क्विल्टिंग का सिलाई लगाते हैं तो कपड़ा जो है वो कम हो जाता है, खिंचाव आता है सिलाई लगाते टाइम, इसीलिए तो मैं क्विल्टिंग करने के बाद का मेजरमेंट बताई हूँ बत्तीस बाई उन्नीस इंच का। अब एक साइड से किनारे के साइड से जहाँ से बत्तीस इंच वाला पार्ट है वहाँ से तीन इंच पे मार्किंग करनी है ऊपर से लंबाई में। देखिए इस तरीके से तीन इंच पे मार्किंग करेंगे और इसको आपस में सीधी लाइन खींचते हुए मिला लेंगे। इसी तरीके से पहले सीधी लाइन खींच करके इसको आपस में मिला लेना है और उसके बाद इसको कट कर लेना है। कट करने के बाद इसी के नाप का हम लेंगे चैन, जिप लेना है और इसमें अटैच कर देना है। तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे कटिंग हो चुकी है। अब इसी के नाप से थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेना है, यानी कि एक इंच से आधा इंच तक एक्स्ट्रा लेंगे और सिलाई लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा आएगा उसको कट कर देंगे। पहले सीधी सिलाई लगाएंगे और पलट करके इसके ऊपर टॉप की stitching भी लगा देंगे ताकि अच्छे से फिनिशिंग आ जाए। देखिए गाइस, दोनों साइड पे मैं चैन लगा करके रेडी कर ली हूँ। इसके अंदर रनर डाल देंगे। रनर डालने के बाद दोनों साइड से जो भी एक्स्ट्रा आ रहा है उसको कट करके बराबर कर लेंगे। ये देखिए फिनिशिंग के साथ चैन और रनर दोनों लग करके रेडी हो चुका है। अब इसको पलट करके और फोल्ड कर लेना है डबल में। इस तरीके से हम डबल में इसको फोल्ड करेंगे और अच्छे से बराबर करते हुए कपड़े को फोल्ड करके रखना है, मिला लेना है। आप चाहें तो किनारे पे दो या एक पिन लगा करके इसको अटैच कर दें ताकि मार्किंग करने में आसानी हो। अब जहाँ से बंद वाला भाग है वहाँ से ढाई इंच लंबाई में और ढाई इंच चौड़ाई में, यानी कि 2.5 इंच रखेंगे लंबाई में और 2.5 इंच रखेंगे चौड़ाई में और इस तरीके से बॉक्स की मार्किंग कर देनी है।
अच्छे से मिलाते हुए ढाई बाई ढाई का मार्किंग कर देंगे दोनों साइड में और इसको कट कर लेना है। अब देख सकते हैं दोनों साइड पे मैं कट करके रेडी कर ली हूँ। कट करने के बाद जब हम इसको ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके का इसका लुक आएगा। ये देखिए इस तरह से। अब इसी के नाप से हमें लेना है एक साइड का जहाँ पे चैन लगा हुआ है वहाँ से एक कपड़ा लेना है लाइनिंग वाला ही, या आप कोई सा भी कपड़ा ले सकते हैं इसके नीचे लगाने के लिए ताकि पैकेट बन जाए। अब इस कपड़े की जो लंबाई रहेगी वो 19 इंच है और चौड़ाई 15 इंच है। इसी में ली हूँ, थोड़ा सा मैं बड़ा ही ली हूँ ताकि सिलाई लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा निकले उसको कट कर दूंगी। अब ये देखिए जहाँ से बॉक्स की कटिंग हुई है ना वहाँ से हम एक इंच जितना लंबाई में छोड़ देंगे और उसके बाद चारों साइड कपड़े में सिलाई लगा करके इसको अटैच कर देना है। अब इस तरीके से जब हम सिलाई लगा देंगे तो पैकेट बन करके रेडी हो जाएगा। अब मैं जानबूझ करके यहाँ पे थोड़ा सा कपड़ा बड़ा ली थी क्योंकि सिलाई लगाते समय अगर खिंचाव आएगा तो फिर कपड़ा जो है वो कम पड़ जाएगा। अब यहाँ पे जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट करके हटा देंगे। अब इसके बाद यहाँ पे बेल्ट लगाने के लिए मार्किंग करनी है तो सबसे पहले इसका सेंटर निकालेंगे, इस तरीके से डबल में फोल्ड करेंगे, एक सेंटर में कट लगा देंगे। अब जहाँ पे मैं कट लगाई हूँ वहाँ पे एक मार्किंग भी कर दे रही हूँ ताकि अच्छे से क्लियर दिखाई दे। अब ये देखिए गाइस, जहाँ से सेंटर की मार्किंग हुई है वहीं से हमें चार इंच पे मार्किंग करनी है। दूसरी साइड भी सेम तरीके से चार इंच पे मार्किंग करेंगे। अब सेम तरीके से सेम मेजरमेंट के साथ दूसरे साइड भी हम मार्किंग कर लेंगे। अब हमें बेल्ट लेना है। मैं यहाँ पे रेडीमेड बेल्ट का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो इस कपड़े का भी बना करके रेडी कर सकते हैं। इसकी लंबाई 25 इंच है, दोनों का लंबाई सेम ही रहेगा 25 इंच। अब इसको इस तरीके से रखना है, जहाँ पे चार इंच की मार्किंग हुई है वहाँ पे, और इस पर सिलाई लगा करके अटैच कर देंगे। सिलाई लगाने के बाद इसी के ऊपर हमें चैन लगाना है। चैन पे सीधी सिलाई लगा देंगे, देखिए इस तरीके से। अब जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको हम अंदर के साइड फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर हम टॉप की सिलाई लगाएंगे। और जब टॉप की सिलाई लगाएंगे तो जो तनी लगी हुई है, जो बेल्ट लगा हुआ है, उसको बाहर के साइड करना है और इसके ऊपर भी सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए गाइस, बहुत ही अच्छे तरीके से मजबूती के साथ बेल्ट और चैन दोनों लग करके रेडी हो चुका है। सेम तरीके से दूसरी साइड भी लगा लेना है। अब यहाँ पे दोनों साइड चैन और बेल्ट दोनों लग करके रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना आसान तरीके से लग गया है। टॉप की सिलाई लगाते समय बस ध्यान देना है, बेल्ट बाहर के साइड खींचना है और उसके ऊपर सिलाई लगानी है। अब इसको हम इस तरीके से रखेंगे बराबर करके मिलाते हुए। अब इसके अंदर रनर डाल देना है। यहाँ पे मैं दो रनर का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो एक भी लगा सकते हैं, एक इस तरीके से और एक दूसरी साइड से, दोनों साइड से एक एक करके डाल देंगे। अब ये देखिए गाइस, यहाँ पे मैं रनर डाल करके रेडी कर ली हूँ। आप जितना भी एक्स्ट्रा आ रहा है उसको कट करके बराबर कर लेना है। रनर को बीच में कर देंगे। अब इसको पलट करके उल्टा कर लेना है।
यहाँ पे देखिए मैं पलट करके उल्टा कर रही हूँ, इसको अच्छे से बराबर सेट करते हुए दोनों साइड पे सिलाई लगा देंगे और दोनों साइड सिलाई लगाने के साथ साथ इसमें हम पट्टी भी लगा करके रेडी करेंगे। तो देखिए मैं कपड़ा भी साथ में ली हूँ तो दोनों साइड में सिलाई और पट्टी लग करके रेडी हो चुका है बहुत ही फिनिशिंग के साथ में। अब ये जो नीचे की बॉक्स कटिंग हुई है उसकी सिलाई करनी है। तो सिलाई करने से पहले थोड़ा सा जो एक्स्ट्रा कपड़ा निकल रहा है उसको हम कट करके बराबर कर लेंगे मिलाते हुए। अगर ये बराबर नहीं आ रहा है तो फिर से मेजरमेंट ले करके मेजर करके जो भी कहीं से कम ज़्यादा है उसको हम बराबर करके कट कर सकते हैं। अब इसको देखिए इस तरीके से हमें पकड़ना है और सिलाई लगा देनी है। इसी से इसका बेस बनेगा तो दोनों साइड में सेम तरीके से पकड़ेंगे और दो तीन सिलाई लगा करके पक्का कर देंगे। यहाँ पे भी चाहें तो पट्टी लगा सकते हैं, मैं पट्टी नहीं लगाई हूँ, दो तीन बार सिलाई लगा दी हूँ ताकि अच्छे से ये मजबूत हो जाए। अब इसको यहाँ से ओपन कर लेंगे, जो बड़ा वाला पीस है जहाँ पे हम चैन लगाए हैं वहाँ पे। ओपन करने के बाद देखिए कितना अच्छा इसका फिनिशिंग आया है। जो भी कॉर्नर था कॉर्नर को अच्छे से हम निकाल लेंगे ताकि जो bag है, जो shopping bag बना है, जो थैला बना है उसकी फिनिशिंग अच्छे से आ जाए। साइड में देख सकते हैं यहाँ पे एक पैकेट बड़ा सा है। आप चाहें तो दोनों साइड अगर पैकेट देना चाहते हैं तो सेम तरीके से दूसरी साइड भी चैन लगा सकते हैं और उसके नीचे कपड़ा लगा सकते हैं, तो दो पैकेट बन करके रेडी हो जाएगा। और बीच में एक बड़ा सा पैकेट है, तो बस कपड़े का एकदम छोटा सा ही टुकड़ा था, ज़्यादा बड़ा नहीं था, बस बत्तीस इंच लंबाई में और उन्नीस इंच चौड़ाई में लेना है कपड़ा। और ज़्यादा इसमें सामान भी नहीं लगेगा और बनाने में भी बहुत ज़्यादा कम ही टाइम लगता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और बहुत ही आसान तरीके से इस तरीके से महंगा मिलने वाला shopping bag घर पे बना करके रेडी कर सकते हैं। देख सकते हैं आप कितनी अच्छी इसकी फिनिशिंग आई है, कितना अच्छा इसका लुक लग रहा है। और bag का जो असली शेप है इसी से पता चल जाता है जब बेस बनता है। देखिए ऐसे मैं इसको रख रही हूँ तो बिल्कुल आसान तरीके से रखा जा रहा है, कहीं से गिर नहीं रहा है। Thank you so much.